हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? Jai maa tarot में आपका स्वागत है। Jai maa tarot आपका अपना टैरो। गाइस, Jai maa tarot की जनरल रीडिंग का टॉपिक है आपके पर्सन के मन में आपके लिए क्या चल रहा है। जी हाँ, उनके मन में आपके लिए क्या चल रहा है, आज की रीडिंग का यही टॉपिक है। ये रीडिंग जो है ही she same gender सभी लोगों के लिए है। कलेक्टिव और टाइमलेस, कलेक्टिव और timelessreading है। आप जब जी चाहे इसे देख सकते हो, जितनी रेजोनेट करे रख लेना, बाकी जाने देना। लेकिन ये पक्की बात है, बहुत सारी क्लैरिटी के साथ आखिर में रीडिंग के मिलेगी आपको एक प्यारी सी एडवाइस जो करेगी आपकी रीडिंग को और भी बेहतर और आपके दिल को देगी सुकून। तो चलते हैं, देखते हैं उनके मन में आपके लिए क्या चल रहा है। जो पर्सन आपसे ढेर सारी मीठी बातें करते हैं या ढेर सारे गिले शिकवे करते हैं, उनके दिल के राज तक आज हम पहुंचते हैं। First card, two of wands. Guys, पहला कार्ड ही जो आया है फायर साइन आया है। सेकंड कार्ड मेजर अरकाना से हाई प्रीस्टेस। थर्ड कार्ड है ace of cups. Eight of swords, judgement, the world, major arcana का लास्ट कार्ड, जस्टिस। जस्टिस के बाद है five of swords, six of swords, queen of wands, knight of pentacles.
तो गाइस चलते हैं रीडिंग की तरफ, जिसका टॉपिक है कि UNKE MAN MEIN AAPKE LIYE KYA CHAL RAHA HAI। तो आप सबसे पहले मैं आपको बॉटम की तरफ देती हूँ कि बॉटम आपका ये बता रहा है कि आप लोगों की काफ़ी चीज़ें रुकी हुई है। रुकी का मतलब ये नहीं है कि लड़ाई झगड़े है, कलेश है, टेंशन है, बोलचाल बंद है, ये भी हो सकता है। पर रुकी का मतलब ये है कि रिश्ता आगे बढ़ाने की बात सोच रहे हैं, आप लोग बात करते हो या आपके मन में है, वहाँ आपको कोई क्लैरिटी नहीं मिलती, इसलिए आप ज़्यादा परेशान हो। एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बताता है कि आप अभी भी इस पर्सन पे स्टक हो, क्योंकि आप इनसे बहुत लव करते हो। स्टक हो आपको इनके अलावा, आपने इनके अलावा किसी और को चूज़ नहीं करना और आपने इनको ही आपने बाउंड्री बना रखी है। और जैसे आपने इनको बाउंड्री बना रखी है, इसी तरह आपके रिश्ते में भी पूरी तरफ से बाउंड्री है, क्योंकि वो बाउंड्री है इनकी। आपके पर्सन के घर में कोई फैमिली या इनकी लाइफ में ऐसा इंसान है जिसकी शक्ति जो है इस इंसान के ऊपर पूरी निर्भर है, हैं ये इंसान उसके अलावा कुछ नहीं, चल नहीं सकते, फिर नहीं सकते, यानी कि पूरी तरह से निर्भर है, उनके बगैर ये हिल नहीं सकते। यहाँ इंसान जो है वो इनकी फैमिली मेम्बर का हो सकता है और ये भी हो सकता है कि ये शादीशुदा हों। यहाँ फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बताता है कि ये काफ़ी चीज़ें आपसे छुपाते हैं, काफ़ी चालाकियाँ भी करते हैं, क्योंकि इनकी जो है ना पेश वो उनके ऊपर नहीं चलती, इनकी जो पेश वहाँ तो चलती नहीं, और ये जो है आपकी तरफ थोड़ी सी बातें घुमाते हैं, थोड़ा सा छल करते हैं, जिसकी वजह से आपके मन में कई तरह के डाउट भी आते हैं, लेकिन आप फिर भी इस इंसान पे स्टक हो। एट ऑफ सोर्ड्स। लेकिन ये इंसान गाइस अंदर से बहुत उदास रहता है। हो सकता है ये सिटी या स्टेट से दूर हो। <clears throat> ये आपको काफ़ी मिस करते हैं, आपको आपके बगैर उदास रहते हैं, अपनी इन रवैये से भी दुखी रहते हैं, लेकिन आपको बताते नहीं हैं। हो सकता है ये इंसान स्पिरिचुअल भी हो, लेकिन आपके लिए ये इस टाइम जो है <clears throat> जब रिश्ता आगे लेके नहीं जा रहे तो आपके दिल में कई तरह के सवाल, क्वेश्चन उभर रहे हैं। आपकी एनर्जी ये बता रही है आप भले ही इन पे ऊपर स्टक हो, लेकिन divine पे आप पूरा भरोसा रख के बैठे हुए हो।
इतना प्यार करते हैं। The high priestess का कार्ड ये बता रहा है कि इनकी लाइफ में इनकी फैमिली के अलावा भी कोई हो सकता है जो बड़े प्यार से भी इनको हैंडल कर सकता है। कुछ लोगों के पर्सन की लाइफ में कोई ऐसा इंसान भी हो सकता है जिनकी पर्सन को गलती नहीं नज़र आती और बड़े प्यार से हैंडल कर रहा है। लेकिन गाइस, ये आपका जो मैं बताऊँ ना, ये आपके यहाँ जो जजमेंट का कार्ड आया है, ये आपके कर्मों का लेखा जोखा है। ये एक टाइम अकाउंट खुला हुआ है, क्योंकि साथ में ही the world का कार्ड है जो ये बताता है कि जो काल काल चक्र है वह घूम के जब तक पूरा नहीं होगा तब तक चीज़ें अप डाउन होती रहेगी और divine के आगे गुहार लगती रहेगी। ये इंसान जो है आपको समझ नहीं पा रहा है, लेकिन आगे नहीं बढ़ रहा। आप इनको समझ पा रहे हो इसलिए रुके हुए हो, लेकिन ये वक्त जो है वो आपके साथ नहीं है, क्योंकि यहाँ जजमेंट का कार्ड बता रहा है कि यहाँ जो है ये काल चक्कर जो है चलना ही चलना है। जैसे ही घूम के ये यहाँ पहुँचेगा चीज़ें ऑटोमेटिकली साफ होंगी, लेकिन आपको जितना मर्जी ये घुमाए फिराए, ये जो होता है न्याय मिलके ही रहेगा, क्योंकि हमें मिला हुआ है जस्टिस का कार्ड जो ये बताता है आपको न्याय मिलना है, रिश्ते को न्याय मिलना है, प्यार को न्याय मिलना है। कोई कहीं नहीं जाएगा, सिर्फ एक लेखा जोखा है, वो खाता खुला हुआ है, उसकी वजह से सब चीज़ें आगे पीछे हो रही है, क्योंकि साथ में मिला हुआ है हमें एस ऑफ कप्स का कार्ड। एस ऑफ कप्स का कार्ड जो है divine बात है कि अगर चीज़ें देर हो रही है, अगर जब भी शुरू होएगी ये चीज़ें, ये चीज़ें बड़े प्यार से शुरू होएगी, बड़ी हार्ट टच से शुरू होएगी और बड़ी इमोशनल से ये चीज़ें आगे बढ़ेगी। एक होता है ना दिल को दिल जोड़ने वाली चीज़ें, वो चलेगी आगे। लेकिन इस टाइम जो है ये आपका लेखा जोखा चल रहा है, क्योंकि हमें नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड देख के समझ जाना चाहिए कि काफ़ी कुछ रुका हुआ है। अगर आप इस पर्सन से मैरिज मांग रहे हो वो रुकी हुई है, अगर कोई कमिटमेंट मांग रहे हो तो उसमें आनाकानी चल रही है, अगर आप इस पर्सन से लिविंग मांग रहे हो तो उसमें भी गोलमोल बातें चल रही है, जिस वजह से आपके रिश्ते में नाराज़गी भी कई बार बढ़ जाती है। तो गाइज़ ये पर्सन ने सोच रखा है एक बार रिश्ता हो जाएगा तो ये गाइज़ आपका दुख सुख में कभी साथ नहीं छोड़ेंगे। वक्त कैसा भी आए, अगर आप इनका साथ दोगे तो ये भी आपका साथ देंगे, क्योंकि आप इनके लिए एक हसीन ब्यूटी, एक ऐसी पर्सनैलिटी हो जिनको इन्होंने दिल में उतार रखा है। आप काफ़ी इंसान जो हो बेहतर हो, बड़े प्यारे हो, बड़े ओपन माइंडेड हो, लेकिन इस पर्सन की वजह से थोड़े जो हो सीक्रेटिव और ज़्यादा सोचने लग पड़े हो। आपको मैंने जैसे ही बताया कि यहाँ जो कार्मिक है वो कर्मा का है। आप देखिए नीचे ये चक्कर जैसे ही ख़त्म होगा, चीज़ें अपने आप सही जगह पर पहुंचनी शुरू हो जाएंगी। तो divine ने आपको संकेत दिए हैं कि आप जो है ईश्वर पे भरोसा रखें और अपने अच्छे कर्मों का अकाउंट जो है बढ़ाएं। इसका मतलब ये नहीं कि आपके कर्म खराब हैं। जाने अनजाने में कई बार गलत बोल देते हैं, जाने अनजाने में कई बार पर्सन के साथ गलती हो जाती है, फैमिली को गुस्सा दिखाते हैं, उन चीज़ों को आपको बंद करना होगा। तो आपके पर्सन के मन में आपके लिए बहुत अच्छा चल रहा है। वो चाहते हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में आओ, आपको वो न्याय दें। अगर आप उनकी लाइफ में आते हो तो वो आपको दुख हो सुख हो कभी साथ नहीं छोड़ेंगे, आपके साथ हार्ट टू हार्ट टच करके बैठेंगे। ये गाइस, ये आपको एक देवी की तरह मानते हैं और चलते हैं। ये जानते हैं कि आप divine पे भरोसा रखने वाले इंसान हो, भले ही अब अप डाउन चल रहा है, लेकिन आप इनका साथ हमेशा दोगे। इसलिए इनके दिल में जो है ना गाइस, आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी है, लेकिन थोड़ा वक्त ख़राब चल रहा है, ये वक्त के साथ लड़ नहीं पा रहे। तो इन फ्यूचर आपका रिश्ता आगे भी बढ़ेगा, आपको न्याय भी मिलेगा, प्यार भी मिलेगा और आपकी सारी चीज़ें मन मुताबिक सेट होंगी। तो आपके लिए क्या एडवाइस है मैं निकालती हूँ। divine मेरे व्यूअर जो अपने पर्सन की अच्छी अच्छी चीज़ों का वेट कर रहे हैं, उनके लिए क्या एडवाइस है बताइए मुझे। जी हाँ, देखिए divine ने आपको एस ऑफ कप्स का कार्ड फिर दिया है। divine कह रही है कि भरोसा रखो मेरे पे, आपके प्यार की शुरुआत आपके मन मुताबिक होगी, आपकी चीज़ें भी आगे बढ़ेगी, लेकिन आपको आंसू नहीं बनाने। ये जो प्यार है इसको पॉजिटिविटी में, अगर किसी को याद करके भी हंस, अपने पार्टनर को याद भी करते हो तो आंखों में आंसू नहीं लाने, एक चेहरे पे स्माइल लानी है, ताकि आपके रिश्ते जो है जैसे जैसे आप पॉजिटिव होते जाओगे, आपके कर्म अच्छे होते जाएंगे, आप किसी को भला बुरा नहीं कहोगे, भले ही ये चक्कर जल्दी पूरा हो जाता है। गाइस, हमारी लाइफ में जो कर्मा होते हैं ना, वो बहुत मायने रखते हैं। जैसे जैसे ये कर्मा अच्छे होते हैं, बेशक divine ने बहुत ख़राब लिखा होता है, फिर divine को भी दया आ जाती है और उसके मन मुताबिक फिर थोड़ा सा हमारी उन चीज़ों का ख़राब समय जल्दी निकल जाता है, या ज़्यादा ख़राब वो नहीं लगता। एक टाइम पे आके हमें मन मुताबिक चीज़ें मिल जाती है। तो ये थी आज की रीडिंग कि उनके पर्सन के मन, आपके पर्सन के मन में आपके लिए क्या चल रहा है। बहुत अच्छा चल रहा है, क्योंकि न्याय जो होता है ना, जस्टिस, हर एक के मन में नहीं चलता, लेकिन उनके मन में चल रहा है। शुरुआत चल रही है उनके मन में। divine की तरह, देवी की तरह मानते हो, उनके लिए आप एक ह्यूमन पर्सनैलिटी के साथ साथ एक ब्यूटी क्वीन हो या ब्यूटी किंग हो, स्मार्ट बॉय हो। तो थोड़ा वक्त ख़राब चल रहा है, आपको हौसला रखना होगा, पेशेंस रखने होंगे। और ये ये जो है, ये कार्ड ये भी बताता है कि अगर हिम्मत और प्यार करा है, हिम्मत रखो, शेर जैसा दिल लेके, स्ट्रेंथ जैसा दिल लेके जियो, तो फिर बिल्लियों से क्या डरना। तो इनकी फैमिली में भले ही इनकी लाइफ के लोग इन आपके और इनके रिश्ते में आए, लेकिन आपको न्याय मिलना ही मिलना है। तो ये थी आज की रीडिंग। तो गाइज़, ये जनरल रीडिंग है, ये सबकी रीडिंग है। अगर आपने अकेले में अपने मन मुताबिक अपने क्वेश्चनों का आंसर चाहिए तो आप पर्सनल रीडिंग करवा सकते हैं, जो ओपन है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। बड़े प्यार से, बड़े आराम से होती है और जेन्युइन रेटों पे है। तो मिलेंगे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए God ब्लेस यू और जय माता दी।